अग्याव प्रेंड्स वेल्कम बैक टूमारी टूप चनल आज एक नई जानकारी भरी वीडियो के साथ आपके पास आ गया हूं जिसमें मैं आपको दिखाने वाला हूं कि आपको कैसे अपने फ्लिप कार्ट सुपर कॉइन से अपना फॉन रिचार्ज करना है दोस्तों इसके अब कटा है से लिचल शुक्त आपको इस परप्रकार का इंटर स्वपन हो जाता है। जिसमाप दखेंगे सकेंड लान में ट्रेंडिंग इंट वर के बाद एक प्रिचार्ज एन पेमेंट्स आपको अपना phone recharge करने के लिए इसी वाले option पर click कर लेना है जैसे आप इस वाले option पर click करेंगे कुछ समय कहाँ पर wait होएगा और होने के बाद आपके सामने यह option आजाता है जिसमें आपको कुछ options show करते हैं जिसकी सबसे पहला आपका option होता है mobile recharge का इसमें आप अपना prepaid और post paid दोनों phone recharge कर सकते हैं यहाँ आपका mobile number prepaid हो चाहिए आपका mobile number post paid हो इसके बाद हमारा दूसरा option आता है electricity का दोस्तों electricity में हमारे सामने यहाँ बहुत सारे operator हैं कोई भी आपका operator है आप यहाँ पर इससे देखके कर सकते हैं अपना electricity bill भी payment कर सकते हैं इसके बाद आपका आता है credit card यहाँ पर अपना credit card number enter कर गए bill amount enter कर लेंगे और payment के लिए proceed कर सकते हैं दोस्तों इसके बाद आपका आता है d2h का यहाँ पर आपके सामने कुछ इस परकार के d2h show कर रहे हैं इनकी आप payment इसके बाद यहाँ पर देखे प्रिपेड है या पूश्पेड है select कर लेंगे उसके बाद operator हमारा automatic selected है अगर आपका selected नहीं है तो यहाँ पर आप select कर सकते हैं इसके बाद circle हमारा पहले से selected है अगर नहीं आपका होता है selected तो आप खुद इसमें देख लेंगे, इसके बाद आपके सामने option आया था amount का, कि कितने का recharge आपको करना है दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों बता दूँगा आपको, आप manually भी amount enter कर सकते हैं, वरना check plan वाले option पर click करके यहाँ पर recharge देख सकते हैं, दोस्तों आपको मैं बस एक information के बता रहा हूं, इसलिए मैं टॉप अप आले option पर आ जाता हूं, जहाँ पर मैं आपको दिखा जाता हूं, यहाँ पर जैसे कि मैं 10 पर click करूंगा, अगर मैं 10 रुपे का recharge करता हूं, तो मेरा देखिए यहाँ पर कैसा दिखा रहा है, कि 10 रुपे का recharge करता हूं, total amount 0, proceed to payment summary, म यहाँ पर आपको अपना OTP एंटर कर लेना है दोस्तों, मेरा यहाँ पर OTP नहीं आप आ रहा है, इसलिए मैं अभी नहीं कर रहा हूं, यहाँ पर आपको अपना OTP एंटर करके, submit OTP पर आप जैसे ही click करेंगे, आपका यहाँ पर mobile number successfully recharge हो जाएगा दोस्तों, अगर किसी कार पताएगा इस जानकारी आपको कैसी लगी, इस जानकारी अगर आपको थोड़ी सी मदद मिली हो, तो हमारे चैनल को कर देना subscribe, क्योंकि इस परकार की जानकारी भरी वीडियों आपके लिए लाते रहते हैं, धन्यवाद